इस question को देखिए, बहुत अच्छा question है, CBC 2015 में आया हुआ question है, 3 sets में आया था, set 1, set 2, set 3, कहारा है, the coordinate of the point A and B, A के coordinate minus 2, minus 2, और B के coordinate कितने, 2, minus 4, find the coordinates of the point P, such that A P is equals to 3 by 7 A B, अब ये क्या बात है, कहारा है कि P lies in the line segment A B, ठीक है भाई, चलो देखते हैं क्या चल ला है, समझो बच्छों, ये point A है, ठीक है students, ये कोई point A है आपके पास, और इसी तरीके से बच्छों, कोई point B है आपके पास, ठीक है students, चलो A और B को joint कर लेते हैं, तो ये इस तरीके से line segment A और B को हमने join कर लिया, point A और B को join करने से line segment A, B बन गया, ठीक है ना चलो, A के coordinates के आपके minus 2, comma minus 2 और B के coordinates के हैं बच्छों आपके so 2, comma minus 4 सही है, अब देखे क्या कह रहा है कह रहा है, find the coordinates of the point P अब P lies on the line segment A, B P कहीं यहां कहीं आ रहा है अब कहां आ रहा है हमें नहीं पता, लेकिन मान लो P यहां आ रहा है, समझो भाई देखो, मान लो P की position यहां पर है और P के coordinates हमको निकालने हैं और P के coordinates हमने कहा भाई, चलो X, Y हम अजिवन कर लेते हैं अब यहां पर direct ratio आपको नहीं दिया हुआ है कुछ hint आपको दिया हुआ है, क्या दिया है AP का length 3 by 7 AB है क्या given है आपको question में द्यान से चक करिए बच्चों AP का length किसके call है 3 by 7 times of AB यह आपको given है ठीक, तो ज़्यादा परशान नहीं होने का देखो, याने कि AP is to AB आपको दिया हुआ एक तरीके से मतलब, देखो देखो, इसको सोचने के दो तरीके है, पताए क्या तरीका एक तो इसको आप ऐसे सोचते हो क्या कि AP is equals to 3 by 7 of यहां multiply कुछ नहीं तो ठीक याने कि पताए इसका meaning समझो बच्चो पहले इसका meaning समझो तो जादा अच्छा है जैसे AP is equals to 3 by 7 of AB, AB क्या है, whole है, whole, पूरा यहां से यहां तक क्या है, AB मतलब, पूरे का कितना part पूरे का कितना part 3 by 7 part, यह क्या बात होगी सर इसका यह मतलब होता है, बच्चो समझो, समझो, समझो इसका यह मतलब होता है, कि पूरे line segment को कितने भागों में break कर लो 7 equal parts में, और उसमें से कितने part ले लो 3 part ले लो, यह मतलब होता है इसका, नहीं समझे, देखो, समझो जो पूरा line segment AB है ना उसको आप, यहाँ पर जो denominator में दिखा रहा है देखो, इतने बराबर भागों में बाट लो मैं आपको meaning समझा देता हूं, इसका बच्चो देखिए समझो, समझो चलो, coordinates वो करा बाद में लिख लेंगे, एक बार फिर से देखो मैं कह रहा हूं, इसका मतलब समझो आप, देखो बच्चो, यह A है और इसको साथ बराबर भागों में बाट लो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ साथ हो गया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ था ठीक है, तो और यहाँ पर B आ जाएगा यह लो, यानि कि A, B के टोटल कितने भाग करो, 7 इक्वल पार्ट करो, समझो A, B के टोटल 7 इक्वल पार्ट करो, और 7 में से कितना ले लो, A, B के टोटल 7 पार्ट करके, उसमें से कितना ले लो, 3 पार्ट ले लो, ले लो, ले ले लो, एक पार्ट, देखो यहाँ से एक पार्ट दो पाट और यह रहा तीसरा पार्ट पी यहाँ कहीं बैठा होगा यह चल रहा है क। सही है है तो दो पी के कॉटिनेस्ट आपने क्या कहा कि U m सबस्क्राइब कर रहे है बताओ यहां से यहां तक लेगे कितने पार्ट है एक पाट दो पार्ट तीन पार्ट ठीच्छार पार्ट तीस्टू फोर में कर रहे हैं नहीं समझें हां समदो ना बाई एपी का लेंथ इस टू पीबी का लेंथ अगर मैं लूँ चेक कर लो ना एपी इस टू पीबी अगर बच्चों मैं निकालू तो एपी कितने पार्ट है बोलो देखके तीन पार्ट और पीबी कितने पार्ट है चार तो तीन बटे चार का मतलब कटेगा त तो 3 is to 4 नहीं आ गया बताओ ठीक याने के आपको बच्चों M1 is to M2 एक तरीके से कितना दिया है M1 बस यही पैचानना है इस question में M1 is to M2 आपको 7 is to 3 is to 7 नहीं लेना आपको क्या लेना है 3 is to 4 लेना है ठीक और यह हो गया आपका क्या X1, Y1 और यह हो गया क्या X2, Y2 और यह हो गया X, Y1 और यह हो गया X, Y अब X, Y के आपको वैलू बताने यहां पर पॉइंट पी के कोडिनेट बताने पढ़ लो find the points कहां गया कुछ पूछ रहा है क्या पूछ रहे भाई find the coordinate of P हाँ अब देखो जरूरी नहीं कि आप ऐसा करो जरूरी नहीं कि आप ऐसा करो आप पता है क्या कर लो समझो आप एक काम कर लो ना भाई आप ऐसे solve कर लो कितना हो जाएगा अब देखो बच्छो यहां से आपका क्या हो जाएगा मैं आपको बताता हूं इसको रैसिप्रोकल कर दो कैसे पता चल ला है सर चाहें तो अभी हम वन सब्ट्रैक कर दें लेकिन अगर आप वन सब्ट्रैक करोगे तो 3-7-4 आ जाएगा निगेटिव में सब्सक्राइब में नहीं आना चाहिए पहले रैसिप्रोकल करो तो रैसिप्रोकल करोगे तो एबी बाइए पी इस इक्वल्स टू कितना हो जाएगा बताईए 7-3-1 बच्छो लेफ्ट हैं साइड कर लो माइनस वन राइट हैं साइड कर लो बात आपकी बन जाएगी अगर और यह एपी मल्टिप्लाई करेगा किसमें बन में तो एबी माइनस एपी हो जाएगा बई एपी इंट एपी अपन एपी इस इक्वल्स टू यहांस देखो क्या हो जाएगा 7 और 3-1-3 और 3 यह लीचे सही है अब बताओ डाइग्राम देख लो एबी माइनस एपी कितना ब बचेगा फीबी ठीक तो ऊपर क्या बचेगा बताओ यहां पर यहां मैं कर रहा हूं ठीक ऊपर बचेगा पीबी बाए क्या बचेगा एपी है ना इस इक्वल्स टू बच्छों 7-3 कितना होता है 4-3 लेकिन 4-3 मतले लेला ना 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 एसे कहां चलना है वी की तरफ तो कैसे लेना पड़ेगा एपी इस टू फीबी लेना पड़ेगा आपका क्या आ रहा है आपका तो लेना ना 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 ये से बी की तरफ चलना है यान कि फिर से रैसीन कलकर कर दो तो यह रreigram हो जाएगा तो क्या हो जाएगा अ पहिंपी पाई पीबी और यहां पीछा तो AP is to PB कितना आ रहा है 3 is to 4 दो तरीके हैं जो तरीके आपको लगाने हूँ आप लगा सकते हो अब इस question में कुछ बचा है नहीं बच्चों अब तो आप समस्दार हो कुछ नहीं करना है क्या से निकालोगे हाँ बताओ फार्मुला क्या होता है M1 X2 प्लस M2 X1 भाई M1 प्लस M2 मैं डारेक्ट कर रहा हूं चेक कर लेना M1 की जगा कितना है 3 M1 इंटू X2 X2 कितना है 2 और प्लस M2 इंटू X1 सो M2 कितना है 4 इंटू X1 कितना है बच्चों माइनस 2 है ध्यान दीजेगा जरा तो 4 इंटू माइनस 2 और अपान में बच्चों M1 प्लस M2 M1 की जगा 3 और M2 की जगा कितना हो जाएगा 4 तो नीचा आ ज 8 कितना होता है, minus 2, यहने कितना आजाएगा, minus 2 by 7, चाहिए, यहने कि point P के coordinate क्या हो गया, x coordinate क्या हो गया, minus 2 by 7 और y निकाल लीचे, so y coordinate हो जाएगा, बच्छो क्या होता है, बताइए, m1 into y2, m1 कितना है, 3, okay, so 3 into y2 कितना है, students, minus 4, तो 3 into minus 4 और plus m2 into y1 so m2 कितना है 4 है ना और into में y1, y1 कितना है minus 2 सही है, this into this और this into this सही है, और divided by m1 plus m2, अब मैं direct कर रहा हूँ 3 plus 4, 7 होता है, ठीक 3 4 जा होता है 12, यहनिके minus का 12 और plus, plus minus minus 4 2 जा minus 8, ओके तो यहां आ जाएगा आपके बास कितना minus का 8 अब बच्चो, यहां सोज़ेगा minus 12, minus 8, minus 20 और minus 20 by 7, यह लोग हतम अब कटेगा तो है नहीं, यानि कितना आ जाएगा minus 20 by 7, ओके तो इस तरीके से बच्चो, जो point P के coordinates हैं, वो कितने आ गए, यह आपका अंसर है, minus 2 by 7, minus 20 by 7, कर लीचे कितना आएगा जाएगा, यहां सोज़ेगा